नमस्कार दोस्तों, स्वच्छ भारत मिशन योजना के तहत घर में शौचालय बनाने के लिए सरकार से बारह हजार रुपये की सहायता मिलती है। अगर आपके घर में शौचालय व्यवस्था नहीं है तो दो गड्ढे वाला शौचालय बनाने के लिए आप इस योजना में आवेदन करके सरकार से बारह हजार रुपये की सहायता प्राप्त कर सकते हो। इस योजना का लाभ लेने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होता है। आप अपने मोबाइल फ़ोन से या लैपटॉप से, कंप्यूटर से, जो भी साधन आपके पास है उससे आप फ्री आवेदन कर सकते हो और इस योजना का लाभ प्राप्त कर सकते हो। इस वीडियो में हम देखेंगे ऑनलाइन आवेदन कैसे किया जाता है। ऑनलाइन आवेदन करने का कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में समझेंगे। इसके अलावा जिन लोगों ने पहले स्वच्छ भारत मिशन योजना में आवेदन किया हुआ है उसको लिस्ट में नाम आया या नहीं आया, उनका नाम लिस्ट में आया या नहीं आया, ये कैसे चेक करें, यानी कि लिस्ट इसकी कैसे चेक कर सकते हैं, इस जानकारी को देखेंगे। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होगा। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इस योजना में आवेदन कौन-कौन कर सकता है, यानी कि पात्र व्यक्ति कौन-कौन है। तो जो बीपीएल फैमिली है, सभी बीपीएल परिवार के लोग हैं वो आवेदन कर सकते हैं। एससी कैटेगरी के लोग और एसटी कैटेगरी के लोग आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा छोटे और सीमांत किसान है वो सभी आवेदन कर सकते हैं। भूमिहीन मजदूर हैं वो आवेदन कर सकते हैं, जिनके पास अपना वास है, भूमिहीन मजदूर है वो आवेदन कर सकते हैं। ऐसे परिवार जिसमें विकलांग सदस्य वाला परिवार है वो आवेदन कर सकता है। और ग्रामीण क्षेत्र में महिला मुखिया वाला परिवार है वो सभी ऑनलाइन आवेदन करके लाभ प्राप्त कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के बाद फिजिकल वेरिफिकेशन की जाएगी, सर्वे किया जाएगा और उसके बाद जितने भी एलिजिबल कैंडिडेट है उनको लाभ दिया जाएगा। इस योजना में ऑनलाइन आवेदन कैसे करें और लिस्ट कैसे चेक करें, इस जानकारी के लिए चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको सर्च करना है एस बी एम रजिस्ट्रेशन करके आप सर्च करोगे तो आपको लिंक मिल जाएगा। यहाँ पे आपको सबसे पहले ऊपर लिंक दिखाई दे रहा है स्वच्छ भारत मिशन रजिस्ट्रेशन वाला, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा सिटीजन रजिस्ट्रेशन का। यहाँ पे आपको कुछ डिटेल डाल करके और रजिस्ट्रेशन कर लेना है। सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रहा है मोबाइल नंबर, यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिल कर देना है इस कॉलम में। इसके बाद आपका नाम यहाँ पे फिल कर देना है, जो आपका आधार कार्ड में नाम है वो स्पेलिंग आपको यहाँ पे लिखनी है। और उसके बाद जेंडर चूज कर लेना है, आपका जो भी जेंडर है, मेल फीमेल जो भी जेंडर है वो यहाँ से आप चूज कर लीजिए। इसके बाद एड्रेस दिखाई दे रहा है, इस कॉलम में आपको कंप्लीट आपका एड्रेस फिल कर देना है। जो आपके आधार कार्ड पे एड्रेस है वो एड्रेस पिन कोड के साथ आपको फिल कर देना है। यहाँ पे आपको स्टेट चूज कर लेना है, आपका जो भी स्टेट है यहाँ से आप चूज कर लीजिए। और ये जो आपको कैप्चा दिखाई दे रहा है, कैप्चा आपको इस कॉलम में फिल कर देना है। नीचे जो आपको कॉलम दिखाई दे रहा है यहाँ पे कैप्चा फिल कर दीजिए। सारी जानकारी फिल करने के बाद सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। सबमिट हो जाने के बाद आपको इस तरह का मैसेज आएगा, you have registered successfully, okay पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर फिल कर देना है। जो आपने मोबाइल नंबर दिया है वो यहाँ पे फिल कर दीजिए। उसके बाद आपके नंबर पे एक ओटीपी मैसेज आएगा, नंबर यहाँ पे फिल करके और गेट ओटीपी पे आपको क्लिक कर देना है। ओटीपी आने के बाद ओटीपी नंबर इस कॉलम में फिल कर देना है। इसके सामने वाले कॉलम में ओटीपी फिल कर दीजिए और ये कैप्चा दिखाई दे रहा है, कैप्चा आपको इस कॉलम में फिल कर देना है नीचे। और उसके बाद आपको साइन इन पे क्लिक कर देना है।
साइन इन हो जाने के बाद आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा। यहाँ पे आपका ऊपर मोबाइल नंबर शो करेगा और यहाँ पे एड्रेस वगैरह जो जानकारी है वो यहाँ पे शो करेगा। यहाँ पे आपको कंप्लीट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिखाई दे रहा है। जो मैंने आपको बताया वो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, जैसे बीपीएल परिवार वाले इसमें आवेदन कर सकते हैं, एससी एसटी कैटेगरी वाले आवेदन कर सकते हैं और अगर कोई फिजिकली डिसेबल्ड फैमिली है तो वो आवेदन कर सकता है। जो मैंने आपको ऑलरेडी बताया वो सारी जानकारी यहाँ पे है, ये जानकारी आप रीड कर लीजिए। और आवेदन करने के लिए आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में कॉर्नर में दिखाई दे रहा है न्यू एप्लीकेशन, जो मैं अभी इंडिकेट कर रहा हूँ, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको स्टेट चूज करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपका जो भी स्टेट है वो चूज कर लीजिए। यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट चूज करना है, ड्रॉप डाउन में यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट मिलेगा, यहाँ पे चूज कर लीजिए। यहाँ पे आपके ब्लॉक का नाम चूज करना है और यहाँ पे पंचायत का नाम, आपके गाँव का पंचायत का नाम चूज कर लेना है। यहाँ पे विलेज का नाम चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है हैबिटेशन नेम, तो यहाँ पे आपको अपना गांव है वो सिलेक्ट कर लेना है, गांव का नाम यहाँ पे आपको फिल कर देना है। इसके बाद इस पेज को स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे सेक्शन बी में दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपकी कुछ डिटेल है वो आपको फिल कर देनी है। जिसके नाम से आवेदन हो रहा है तो उसका नाम यहाँ पे आपको फिल कर देना है। आधार कार्ड में जो नाम है वो यहाँ पे फिल कर देना है और इस कॉलम में आधार नंबर आपको फिल कर देना है। और इसके बाद यहाँ पे आपको टिक कर देना है और वेरीफाई आधार नंबर पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका आधार नंबर है वो वेरीफाइड हो जाएगा। जैसे मैंने यहाँ पे नाम है वो फिल कर दिया और यहाँ पे आधार नंबर फिल करके मैंने वेरीफाई कर दिया। वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई देगा वेरीफाइड सक्सेसफुली। इसके बाद आपको यहाँ पे बाकी डिटेल फिल कर देनी है। यहाँ पे फादर नेम मेंशन करना है, अगर कोई लेडीज है तो उसका हस्बैंड नेम आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे आपको जेंडर चूज कर लेना है, जो भी आपका जेंडर है मेल फीमेल आप यहाँ पे चूज कर लीजिए। यहाँ पे आपको कैटेगरी चूज करनी है, S C S T B P L A P L जो भी आपकी कैटेगरी है वो आप यहाँ से चूज कर लीजिए। कैटेगरी चूज करने के बाद यहाँ पे आप देख रहे हो सब कैटेगरी, यहाँ पे आपको सब कैटेगरी चूज कर लेना है, S C S T general जो भी आपकी कैटेगरी है वो चूज कर लीजिए। और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कार्ड टाइप, जो ऑलरेडी यहाँ पे हमने आधार कार्ड सेलेक्ट कर लिया है, यहाँ पे आधार नंबर है वो फिल कर दिया। इस कॉलम में आपको मोबाइल नंबर फिल कर देना है आपको और यहाँ पे ईमेल आईडी फिल कर देनी है। इसके सामने जो कॉलम दिखाई दे रहा है यहाँ पे ईमेल आईडी फिल कर देनी है और यहाँ पे आपको एड्रेस फिल कर देना है। एक बार फिर से एड्रेस यहाँ पे फिलअप कर दीजिए। इसके बाद पेज को स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको सेक्शन सी दिखाई दे रहा है, इसमें आपको बैंक अकाउंट की डिटेल फिलअप करनी होती है। सबसे पहले यहाँ पे आपको आईएफएससी कोड फिल कर देना है। आईएफएससी कोड आपका आपकी जो बैंक पासबुक है उसमें मिलेगा, उसमें देख करके आईएफएससी कोड यहाँ पे फिल कर दीजिए, या आपको पता नहीं है तो आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा नो योर आईएफएससी कोड, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना आईएफएससी कोड है वो जान सकते हो। इसके बाद कौन से बैंक में अकाउंट है वो यहाँ पे आपको फिलअप कर देना है। जैसे ही आईएफएससी कोड फिलअप करोगे तो ये ऑटो फिल हो जाएगा, नाम वगैरह जो बैंक का नाम है वो यहाँ पे ऑटो फेच हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे ब्रांच ऑफ द बैंक यानी कि ब्रांच कहाँ पे है वो यहाँ पे चूज कर लेना है और यहाँ पे ब्रांच का एड्रेस है वो ऑटो फेच हो जाएगा। इसके बाद बैंक स्टेट कौन सा है, स्टेट और बैंक का डिस्ट्रिक्ट वगैरह है, वो आप जब आईएफएससी कोड यहाँ पे फिल करोगे और वेरीफाई करोगे तो ऑटो फेच हो जाएगा। यहाँ पे आपको अकाउंट नंबर फिल कर देना, आपके बैंक अकाउंट का नंबर है वो इस कॉलम में फिल कर देना है। और यहाँ पे कंफर्म अकाउंट नंबर आपको दिखाई दे रहा है, इसके सामने वाले कॉलम में एक बार फिर से अपना अकाउंट नंबर डाल करके और वेरीफाई कर लेना है। इसमें डॉक्यूमेंट की जरूरत है, वो आपके बैंक पासबुक की डॉक्यूमेंट चाहिए, तो बैंक पासबुक आपके पास होनी चाहिए। बैंक पासबुक की पीडीएफ फाइल आप अपलोड कर सकते हो, जेपीईजी कर सकते हो, जेपीजी कर सकते हो या पीएनजी फाइल है वो अपलोड कर सकते हो। फाइल का साइज है वो 200 केबी से कम रखना है, ठीक है। तो वो फाइल आप यहाँ पे अटैच कर दीजिए और उसके बाद अप्लाई पे क्लिक कर दीजिए। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपका फॉर्म सक्सेसफुली अप्लाई हो जाएगा और उसके बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा, वो नंबर आप नोट कर लीजिए। इसके बाद इसका स्टेटस चेक करने के लिए दोबारा से होम पेज पे आ जाना है। होम पेज पे आपको यहाँ पे लेफ्ट साइड में दिखाई दे रहा है न्यू एप्लीकेशन और नीचे दिखाई दे रहा है व्यू एप्लीकेशन। यहाँ पे क्लिक करके इसका स्टेटस है वो चेक कर सकते हो। यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर दिखाई दे रहा है, ये नंबर आप नोट करके भी रख सकते हो या फिर आप जब भी लॉगिन करोगे तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। यहाँ पे आपको ट्रैक स्टेटस दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक करके आप आवेदन का स्टेटस है वो ट्रैक कर सकते हो। जैसे यहाँ पे ये जो फॉर्म है वो अभी एप्लीकेशन रिसीव हुई है, यानी कि अभी आवेदन किया है, ये कंप्लीट होगा। इसके बाद फिजिकल वेरिफिकेशन की जाती है, सर्वे किया जाएगा और उसके बाद आपका फॉर्म अप्रूव कर दिया जाता है। अप्रूव्ड होने के बाद जो अमाउंट है वो आपके खाते में क्रेडिट किया जाता है। तो इस प्रकार से आप खुद ही घर से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हो। अगर आवेदन करने में आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो आप नज़दीकी सीएससी सेंटर वगैरह जाकर के भी आप आवेदन कर सकते हो। अब देखते हैं कि अगर आपने पहले से आवेदन किया हो तो लिस्ट में आपका नाम आया है या नहीं आया है, उसको कैसे चेक करें। तो इसको चेक करने के लिए आपको साइट विजिट करना है Swachh Bharat mission dot G O V dot in. ये साइट आप विजिट करोगे तो आपके सामने इस तरह का पेज खुलेगा और इस साइट पे यहाँ पे पेज को स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड कॉर्नर में दिखाई दे रहा है एम आई एस, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट पेज इस तरह का खुलेगा और यहाँ पे इसको स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है entry status of new household in S B M phase two, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है लिस्ट देखने के लिए। क्लिक कर देने के बाद यहाँ पे आपको सभी स्टेट दिखाई देंगे। इस साइड में आप देख रहे हो यहाँ पे कंप्लीट स्टेट दिखाई दे रहे हैं। आपका जो भी स्टेट है उस पर आपको क्लिक कर देना है यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट की लिस्ट दिखाई देगी, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है वो यहाँ से आपको चूज कर लेना है। जो ब्लू कलर में आपको दिखाई दे रहा है उस पर यहाँ पे क्लिक कर देना अपने डिस्ट्रिक्ट पे। डिस्ट्रिक्ट के बाद यहाँ पे ब्लॉक नेम है वो चूज कर लेना, आपका जो भी ब्लॉक है वो यहाँ से चूज कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे पंचायत नेम दिखाई देगा, यहाँ पे आपकी जो भी पंचायत है वो आपको चूज कर लेना है। उसके सामने यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे ब्लू कलर में जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक कर देना है। जो भी अभी पंचायत है उसके सामने जो ब्लू कलर का नंबर है उस पर आपको क्लिक कर देना है। तो इस प्रकार से आप लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हो। अगर आपका नाम लिस्ट में आ चुका है और सर्वे हो चुकी है तो आपको शौचालय योजना का लाभ है वो मिल जाएगा। तो ये थी जानकारी स्वच्छ भारत मिशन योजना के बारे में, ऑनलाइन आवेदन करने के बारे में। उम्मीद करता हूँ कि आपको इससे जरूर हेल्प मिली होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है तो इस वीडियो को आप लाइक जरूर कर दीजिए और आपसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, उन लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए जिनके घर में शौचालय नहीं बना हुआ है, जो बीपीएल फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनके साथ इस वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इस तरह की और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी website www.edigitalpathshala.com जरूर विजिट कीजिए। साइट का लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, साइट जरूर विजिट करना। वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।